जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले थोड़ा सा मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है अनवर अंसारी और मैं एमपी के द्वारा यानी कि association of mutual fund in India के द्वारा पूरी तरह से रजिस्टर्ड म्यूचुअल फंड का एडवाइजर डिस्ट्रीब्यूटर हूं और मुझे म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में लगभग पंद्रह साल का अनुभव है और इस दौरान मैंने अनगिनत म्यूचुअल फंड की पोर्टफोलियो रिव्यू की है। लेकिन बड़े अफसोस के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है कि इस दौरान जितने भी पोर्टफोलियो मेरे पास रिव्यू करने के लिए आए हैं उनमें से पचानवे परसेंट म्यूचुअल फंड की पोर्टफोलियो को गलत ढंग से डिजाइन किया गया है। अब सवाल आता है कि ऐसा क्यों? तो इसके पीछे मुझे एक ही कारण लगता है कि आपको एक भ्रामक कैलकुलेशन वाली वीडियो दिखाई गई है, जिस वीडियो के अंदर में आपको ये बताया गया है कि अगर आप एडवाइज़र के माध्यम से या फिर रेगुलर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो आपका सारा पैसा डिस्ट्रीब्यूटर ले जाएगा, आपके पास कुछ भी नहीं बचेगा। इस चक्कर में ऐसे लोग भी जो म्यूचुअल फंड के बारे में ज़्यादा जानते समझते नहीं हैं, वो भी डायरेक्ट म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने लगते हैं और होता यह है कि वो एक गलत म्यूचुअल फंड की पोर्टफोलियो डिजाइन करते हैं। और अगर आप एक गलत म्यूचुअल फंड की पोर्टफोलियो डिजाइन करते हैं तो यहाँ पे दो चीज़ें हो सकती है। एक तो ये कि आपको नुकसान हो सकता है और दूसरा आपको जितना रिटर्न आपके इन्वेस्टमेंट पे मिलना चाहिए था शायद उतना रिटर्न आपको ना मिले। तो ये कौन डिसाइड करेगा कि आपको कैसे और कौन से म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए? अगर आपको म्यूचुअल फंड की अच्छी समझ है, आप अपने इन्वेस्टमेंट को अच्छे से मैनेज कर सकते हैं तो कॉन्ग्रेचुलेसन, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर आपको म्यूचुअल फंड की समझ नहीं है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री की पूरी सर्विस देने की कोशिश करूंगा। तो अब हम आते हैं अपनी वीडियो के टॉपिक के ऊपर। आज की हमारे वीडियो का टॉपिक ये है कि अगर हम Groww ऐप के माध्यम से म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे होंगे तो जैसा कि हमें एक स्कैम की खबर सुनने को देखने को मिल रही कि जो कि ग्रो की तरफ से किया गया है, तो इन सारी खबर को सुनने के बाद अब हमें क्या करना चाहिए? क्योंकि मुझे यकीन है कि जितने भी लोग Groww ऐप के माध्यम से इन्वेस्ट कर रहे होंगे उनमें से निन्यानवे परसेंट लोग जिनको इस खबर के बारे में मालूम चल गया होगा वो डरे होंगे, वो सहमे होंगे। इस बात की वो इंश्योरिटी जरूर चाहते होंगे कि भाई हमने जो इन्वेस्ट किया है वो रियल इन्वेस्टमेंट है। तो इसके बारे में भी मैं आप सभी को बताऊंगा। ये पूरी तरह से खबर बता करके मैं आप सभी का समय जाया नहीं करूंगा, लेकिन खबर को मैं थोड़ा सा जरूर बताऊंगा आप सभी को, क्योंकि हर बार वीडियो में कुछ ना कुछ लोग नए होते हैं। तो मेन इस वीडियो का उद्देश्य है कि अगर हम Groww ऐप के माध्यम से इन्वेस्ट कर रहे हैं तो अब हमें क्या कदम उठाना चाहिए और क्या करना चाहिए, इस बात से ये श्योरिटी हो जाए कि भाई हमने जो पैसा इन्वेस्ट किया है वो वाकई में इन्वेस्टेड है, हमारा पैसा ग्रो कर रहा है।
और दूसरा मामला क्वांट की तरफ से हमें देखने को मिल रहा है, जो कि क्वांट का फ्रंट रनिंग के मामले का एक जांच हो रहा है, जो कि सेबी जांच कर रही है। इनके हैदराबाद वाले ब्रांच में और मुंबई के ब्रांच में कुछ छापामारी वगैरह भी हुआ है, कुछ डॉक्यूमेंट्स वहां से कलेक्ट कर रहे हैं। लेकिन ये जो क्वांट म्यूचुअल फंड है, इसने भी अपने तरफ से स्टेटमेंट किया है, दिया है कि हम पारदर्शिता को मेंटेन करेंगे, सेबी को जो भी डॉक्यूमेंट की रिक्वायर होगी, जैसे भी जरूरत होगी वो हम देने की कोशिश करेंगे। तो आप ये कह सकते हैं कि इनको ऊपर फ्रंट रनिंग का मामला चल रहा है। तो एक एक करके दोनों ही विषय पर हम डिटेल में चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे Groww ऐप की। तो देखिए, लोगों को लगता है कि म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है तो Groww ऐप, Groww ऐप यानी म्यूचुअल फंड। अभी तक हम यही जानते हैं। जो भी म्यूचुअल फंड की इंडस्ट्री में आता है, म्यूचुअल फंड का नाम बाद में, ग्रो का नाम उसको पहले सुनने को मिलता है। ऐसा क्यों भाई? ऐसा इसलिए कि जो ज़्यादातर इन्फ्लुएंसर है और कुछ खास करके ऐसे इन्फ्लुएंसर हैं जो रोजाना आपको जो भी डेटा दिखाते हैं सुबह शाम, वो Groww ऐप पे ही दिखाते हैं। म्यूचुअल फंड भी Groww ऐप पे, उसका जो एनालिसिस है वो भी Groww ऐप पे, उसका जो होल्डिंग है वो भी Groww ऐप पे, और रात दिन Groww ऐप को ही प्रमोट करते हैं। इस तरह का सिचुएशन हमें देखने को मिलता है। इसलिए मुझे लगता है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो Groww ऐप के माध्यम से म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं, यानी कि जो भी डीमेट अकाउंट के माध्यम से इन्वेस्ट करते हैं ना, ऐसे लोगों में सबसे ज्यादा तादाद Groww ऐप के माध्यम से इन्वेस्ट करने वाले लोगों के लिए है। तो आपको आज उनसे सवाल पूछना चाहिए कि भाई आपने जो रात दिन प्रमोट किया और इस तरह का जो स्कैम आया, इसके बारे में आप क्या कर रहे हैं? आप क्या Groww ऐप से बात करके हमें बताएंगे, हमें संतुष्टि देंगे? Groww ऐप के माध्यम से हमने इतना पैसा इन्वेस्ट किया है और वो पैसा आज खतरे में है। सबसे पहले तो एक चीज मैं आप सभी को बता दूं दोस्तों कि अगर आप सिर्फ और सिर्फ म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं या फिर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो इसके लिए आपको Groww ऐप की नहीं, कोई भी डीमेट अकाउंट की जरूरत नहीं होती है। आपको सीधे सीधे जो आरटीए हैं, जो रजिस्ट्रार एजेंट हैं, जो आपके म्यूचुअल फंड का देख रेख बहुत हद तक करते हैं, उनका ऐप डाउनलोड कर लेना था। जैसे मैं केम्स हो गया, जैसे मैं के फिनटेक हो गया, और सबसे अच्छा ऐप तो एम एफ सेंट्रल ऐप है। ऐसे में जो भी केम्स के अंदर में और कार्वी के अंदर में जो भी म्यूचुअल फंड आते हैं वो सभी आपको एम एफ सेंट्रल प्लेटफॉर्म पर दिख जाते हैं। तो आपको भाई म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के लिए कोई भी डीमेट अकाउंट की जरूरत ही नहीं है। डीमेट अकाउंट आपका सिर्फ इसलिए खुलाया गया है ताकि आप डीमेट अकाउंट खोलें, वहां पे जो भी 100, 200, 500 रुपए का रेफरल इनकम है वो वो जनरेट कर पाए। इसलिए रात दिन आपके सामने ग्रो का, कभी एंजल वन का, कभी अपस्टॉक्स का प्रचार किया गया। प्रचार करना कोई गलत नहीं है, लेकिन अगर ऐसे में कोई इन्वेस्टर परेशान हो रहा है तो उनकी परेशानी का सोल्यूशन भी आपको वन बाय वन देना चाहिए अगर आपने अपने रेफरल से उनका डीमेट अकाउंट खुलाया है।
आपने डीमेट अकाउंट खुला करके उनसे पैसा कमाया है, आपके रिफरल अकाउंट में उनका डीमेट अकाउंट है, तो आपकी दायित्व तो बनती है, आपको ऐसा पूछना चाहिए। बल्कि उल्टा जो लोग आपका ग्रो अकाउंट खुलाए हैं वो लोग ये कहते चल रहे हैं, अब स्कैम की बातें बता रहे हैं कि देखो ये स्कैम कर दिया, वो स्कैम कर दिया। और व्यूअर्स भी कमेंट सेक्शन में लिख रहे हैं कि हाँ आप तो मेरे बहुत भले की सोच रहे हैं भैया, आप हमारे साथ रहिएगा, आप साथ दीजिएगा, आप बड़े भले इंसान हैं। अरे वही आपको इस लफड़ा में डाला है, आप क्यों नहीं सोच रहे हो? आप आज जो मुसीबत में हो इसी के चलते हो, आप उसकी बड़ाई कर रहे हो। आप उससे सवाल पूछो कि क्यों आपने हमें ग्रो का डीमेट अकाउंट खुलाया, क्या जरूरत थी ग्रो का डीमेट अकाउंट खुलाने की, हमें तो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना था। तो सीधा सा अगर आपको म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है तो कोई भी डीमेट अकाउंट की जरूरत नहीं है। मैं ग्रो की ही बात नहीं कर रहा हूँ, आपको कैम्स, के फिनटेक या फिर एम एफ सेंट्रल का ऐप डाउनलोड करना था। ये रजिस्ट्रार हैं, रजिस्ट्रार एजेंट है, इनका ऐप है। तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पे फ्रॉड होने की, धोखाधड़ी होने की चांसेस जो है वो ना के बराबर हैं। और अगर आप एम एफ सेंट्रल का ऐप डाउनलोड कराते हैं तो जो भी फिजिकल मोड में है, अब देखिए दो तरह के मोड होते हैं, एक डीमेट मोड होते हैं, जो भी म्यूचुअल फंड डीमेट के मोड में है वो उसे डीमेट के मोड में कहा जाता है, और बाकी जो भी मेथड है उसको फिजिकल मोड कहा जाता है। फिजिकल का मतलब ये नहीं हुआ कि आपको बॉन्ड दिया जाएगा, फिजिकल का मतलब ये हुआ कि आप बैंक जाके म्यूचुअल फंड ले सकते हैं, एडवाइजर के माध्यम से म्यूचुअल फंड ले सकते हैं, जो म्यूचुअल फंड हाउस है उसके ऐप के माध्यम से ले सकते हैं, उनके वेबसाइट पर जाकर ले सकते हैं। इस तरह के जो भी म्यूचुअल फंड होते हैं वो फिजिकल मोड में होते हैं। तो जब आप एम एफ सेंट्रल का ऐप डाउनलोड करेंगे तो जो भी फिजिकल मोड में आपके म्यूचुअल फंड है उनमें आप करेक्शन भी कर पाएंगे। जैसे अगर एक से ज़्यादा पोर्टफोलियो बन गया है तो उसे आप कंसोलिडेट कर दीजिए, ईमेल अकाउंट चेंज करना है, फ़ोन नंबर चेंज करना है, बैंक अकाउंट चेंज करना है, नॉमिनी बदलना है, इस तरह के तमाम फीचर्स आपको एम एफ सेंट्रल के ऐप में मिल जाएगा, आप मॉडिफाई कर पाएंगे। यहाँ तक कि जो आपने डीमेट के रूप में म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया है वो भी आपको शो होगा, लेकिन उसमें आप किसी भी तरह का कोई भी करेक्शन नहीं कर सकते हैं, उस ऐप के माध्यम से कोई भी तरह का इन्वेस्ट नहीं कर सकते हैं। वहाँ पे सिर्फ आप डीमेट की जो होल्डिंग है उसको आप देख सकते हैं, वहाँ पे आपको वैल्यू दिख जाएगी, वहाँ से ना तो इन्वेस्ट कर सकते हैं, वहाँ से ना तो रिडीम कर सकते हैं। तो अगर आप M F central app download करते हैं तो आपका फिजिकल मोड का भी जो इन्वेस्टमेंट है वो भी दिख जाएगा और डीमेट मोड का भी जो इन्वेस्टमेंट है वो भी दिख जाएगा। जैसा कि मैंने कहा कि डीमेट मोड वाले में आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, सिर्फ वहां पे देख सकते हैं। और मुझे उम्मीद है कि आगे चल करके हो सकता है एम एफ सेंट्रल ऐप के माध्यम से डीमेट मोड वाला जो म्यूचुअल फंड है उसमें भी हम कुछ कर पाए, तो उनमें भी कुछ भी हो सकता है। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है कि आपको जो है वो किसी भी डीमेट अकाउंट की जरूरत नहीं थी अगर आपको सिर्फ और सिर्फ म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना था तो। अगर आपको ईटीएफ में इन्वेस्ट करना था, शेयर्स में इन्वेस्ट करना था तो बात अलग है। अब हम ये समझते हैं कि ऐसी समस्या आई क्यों, चलिए ये समझ लेते हैं। देखिए अगर हम बात करें पहले की, तो पहले होता ये था कि ब्रोकर यानी कि ग्रो भी हो गया, जीरोधा भी हो गया, एंजल वन हो गया, कोई भी ब्रोकर करता ये था कि जब भी आपको इन्वेस्ट करना था तो उनके फुल अकाउंट में आपको पैसा इन्वेस्ट करना पड़ता था, यानी कि पैसा ट्रांसफर करना पड़ता था। आज भी हम उनके पूल अकाउंट में पैसा ट्रांसफर करते हैं, लेकिन पहले और आज में अंतर है, उसको समझिए आप।
तो पहले ब्रोकर के पूल अकाउंट में, वो ग्रो भी हो सकता है, जीरोधा भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, डीमैट अकाउंट में हम पैसा पार कर देते थे। उस पूल अकाउंट के माध्यम से हम म्यूचुअल फंड भी खरीद सकते थे, म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट कर सकते थे और इक्विटी शेयर्स में भी हम इन्वेस्ट कर सकते थे। यानी कि दोनों ऑप्शन हमारे पास रहता था। अब क्योंकि हमारा जो पैसा है वो पूल अकाउंट में जाता था, तो ऐसे में ब्रोकर के ऊपर डिपेंड करता था कि हमारा जो पैसा है वो एएमसी को दे या ना दे। 99.99% केस में पूल अकाउंट से पैसा पेमेंट म्यूचुअल फंड को किया जाता था। अब किसी गलती की वजह से या फिर कुछ एरर की वजह से या फिर जानबूझ करके में भी कुछ भी कारण हो सकता है जिस कारण से म्यूचुअल फंड को पैसा पेमेंट नहीं हुआ, वही केस हमारे सामने आया। क्योंकि ऐसे में पूरी तरह से जो है ना ब्रोकर के ऊपर डिपेंड करता था, इनको फुल अकाउंट से अपना पैसा देना था म्यूचुअल फंड को। लेकिन कुछ समय के बाद सेबी को समझ में आया कि ये भाई बहुत कमी वाली चीज है, ऐसे में धोखाधड़ी लोगों के साथ हो सकती है। तो जो भी लोग नए सिरे से डीमैट अकाउंट खुलाए हैं या फिर फिलहाल में इन्वेस्टमेंट शुरू किए हैं, उनके साथ तो ये जो धोखाधड़ी वाली मामला है मेरे ख्याल से ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अब चेंजेस हो गया है। अब जब कोई भी आप ब्रोकर चुनते हैं, ग्रो हो सकता है, जैसा कि मैंने कहा जीरोधा, एंजल वन, अपस्टॉक्स, कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे आपको क्या मिलता है, यहाँ पे आप म्यूचुअल फंड का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो ब्रोकर है ना, ये आपको एक प्लेटफॉर्म मुहैया कराएगा कि भाई इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से आप म्यूचुअल फंड का ट्रांजैक्शन इनिशिएट कर लो। आपका जो पैसा है अब इनके पूल अकाउंट में नहीं जाता है, आप सिर्फ इनका प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करते हैं, इनका प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करके आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं। आपका पैसा जाता है आईसीसीएल यानी कि इंडियन क्लियरिंग कॉरपोरेशन के पास, और ये जो आईसीसीएल है वो पैसा आपका म्यूचुअल फंड को दे देता है। तो अब जो सिस्टम है उसके हिसाब से आपका पैसा ब्रोकर के पास जाता ही नहीं है, आपका पैसा इंडियन क्लियरिंग कॉरपोरेशन में जाता है और वहां से म्यूचुअल फंड के पास चला जाता है। तो अब जो भी डीमेट अकाउंट खुल रहे हैं वो अब चाह करके भी म्यूचुअल फंड के मामले में खास करके आपके साथ धोखाधड़ी नहीं कर सकते हैं। लेकिन एक बात मैं फिर से आपको कह दूं कि आपको अगर सिर्फ म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है तो डीमेट अकाउंट की जरूरत ही नहीं है। अब क्या मालूम आगे चल करके कोई और धोखाधड़ी हमारे सामने आ जाए, किसी और तरह का फ्रॉड आ जाए। फ्रॉड करने वाले की कमी है क्या? वो भी तो अलग-अलग तरह से सोचते रहते हैं कि कैसे हमें इन्वेस्टर को चूना लगाना है। तो हो सकता है कुछ और नया मेथड निकल करके आ जाए, कुछ नया तरीका निकल के आ जाए, या फिर कुछ इसमें लूप होल हो जिसका फायदा उठा करके किसी के साथ फ्रॉड कर दे, क्या गारंटी है? इसलिए भी मैं कहता हूं कि अगर आपको सिर्फ और सिर्फ म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है तो आपको डीमेट अकाउंट की जरूरत नहीं है। आप रजिस्ट्रार जो आरटीए है उनका ऐप डाउनलोड कीजिए, कैम्स, के फिनटेक, एमएफ सेंटर।
मुझे उम्मीद है कि आप 99.99% सेफ और सिक्योर रहेंगे और इस ऐप के माध्यम से इन्वेस्ट करके आप चैन सुकून की जो नींद है वो भी सो सकते हैं, क्योंकि आपका पैसा यहाँ पे पूरी तरह से सेफ है। क्योंकि जो रजिस्ट्रार आरटीए है उन्हीं के माध्यम से आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो ऐसे में धोखाधड़ी होने की कोई बात ही नहीं है। और अगर कोई कुछ मिस्टेक भी होता है, कुछ एरर भी होता है, तो क्योंकि वो खुद ही आरटीए हैं तो आपका मामला बड़ी आसानी से वो सॉल्व करेंगे। ऐसे में जो जो थर्ड पार्टी बीच में आ जाते हैं ना, तो ऐसे में आदमी कंफ्यूज हो जाता है कि भाई मेरे बात का, मेरे सवाल का जवाब कौन देगा, ग्रो देगा या फिर एएमसी देगी। इसी चक्कर में लोग घूमते रह जाते हैं। कुल मिलाकर बात भाई यही है कि आपको थर्ड पार्टी ऐप का इस्तेमाल नहीं करना है अगर आपको सिर्फ और सिर्फ म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है तो। अब सवाल यहाँ पे आता है कि अब हम जो हमने जो इन्वेस्ट किया है उसको हम कैसे जांच करें कि हमारा इन्वेस्टमेंट वाकई में वहाँ पे हुआ है या फिर हमको भी उसी इन्वेस्टर की तरह यहाँ पे फॉल्स दिखाया जा रहा है। तो इसके लिए आप एक काम कर सकते हैं, एक क्या कुछ मैं काम आपको बताऊंगा वो आप कर सकते हैं। सबसे पहले आपके पास जितने भी म्यूचुअल फंड हैं उन सभी के कस्टमर केयर में आप फोन करके पूछिए, आपको वहां पे फोलियो नंबर दिख रहा होगा, फोलियो नंबर बता करके आप पूछिए कि भाई मेरा इतना का एसआईपी चलता है, मेरा इतना इन्वेस्टमेंट अमाउंट है और ग्रो होकर कितना पैसा बता रहा है, क्या ये रियल है या नहीं। तो कस्टमर केयर का नंबर आप गूगल से सर्च करके ले लीजिए और कोशिश कीजिए कि जो टोल फ्री नंबर होगा उसी पे कॉल कीजिएगा, क्योंकि ज़्यादातर जो फ्रॉस्टर हैं, जो फ्रॉड करने वाले लोग हैं, उनकी टोल फ्री नंबर नहीं होती है। अब जहाँ पे टोल फ्री नंबर आपको नहीं मिलेगा तो आप इंश्योर कीजिए कि आप जो है उनके ऑफिशियल वेबसाइट से नंबर ले रहे हैं और नंबर लेकर के कॉन्टेक्ट कीजिए और कॉन्टेक्ट करके पूछिए उनसे। और दूसरा, जो भी इन्वेस्टमेंट है आपका, हर साल भर के अंदर में मैं बोलूंगा कि कुछ पैसा जो मिनिमम विड्रॉल का अमाउंट है, 200, 500 कुछ भी रुपए हो, 100 रुपए कुछ भी हो, आप विड्रॉल करके देखिए। जब आप विड्रॉल करके देखेंगे तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि हाँ आपका एएमसी के पास इन्वेस्टमेंट है। और दूसरा, अगर विड्रॉल नहीं होता है तो क्यों, किस कारण से विड्रॉल नहीं हो रहा है, क्या मेरा केवाईसी खपका हुआ है, क्या मैंने नॉमिनी अपडेट नहीं किया है, क्या मेरे बैंक में कोई दिक्कत है, तो इस तरह की जो समस्या होगी वो भी आपको समय रहते पता चल जाएगी। और अगर सही से विड्रॉ हो रहा है तो आपको तो पता ये चल ही जाएगा कि हाँ हमारा जो इन्वेस्टमेंट है वो रियल तरीके से यहाँ पे इन्वेस्टेड है। और तीसरा, जैसा कि मैंने कहा कि आपको एमएफ सेंट्रल का ऐप डाउनलोड करना चाहिए, तो अगर आप ग्रो ऐप के माध्यम से भी इन्वेस्ट कर रहे होंगे तब भी मैं बोलूंगा कि एमएफ सेंट्रल ऐप डाउनलोड कीजिए। और अब कम से कम कोशिश कीजिए कि एमएफ सेंट्रल ऐप के माध्यम से मैं इन्वेस्ट करूं और वहां पे जो आपको इन्वेस्टमेंट या फिर वैल्यू दिख रही है वो 99% जो है वो सेफ और सही है, वहां पे सही डेटा ही आपको दिखाया जाएगा। तो वहां पे आपको जो डेटा दिख रहा है उससे भी आप बहुत हद तक संतुष्ट हो सकते हैं। तो ये तीन काम है, तीन काम कीजिए। इन तीन काम करने के बाद मुझे लगता है कि आपका जो इन्वेस्टमेंट है उसके प्रति आप श्योर हो पाएंगे कि हाँ मेरा इन्वेस्टमेंट जो है वो सही और सेफ तरीके से इन्वेस्टेड है। तो अब हम थोड़ा सा क्वांट म्यूचुअल फंड के बारे में भी जान लेते हैं। क्वांट म्यूचुअल फंड के ऊपर में फ्रंट रनिंग का जो एलिगेशन है वो लग रहा है, तो फ्रंट रनिंग क्या होता है इसके बारे में मैं आप सभी को डिटेल में तो नहीं बताऊंगा, लेकिन थोड़ा सा जरूर बता दूंगा ताकि नए लोग भी जान पाए। अब देखिए, जब भी हम किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो उस म्यूचुअल फंड की पोर्टफोलियो में जो स्टॉक्स निर्धारित रहते हैं उन स्टॉक्स को खरीद करके उनकी यूनिट्स बना करके हमें ट्रांसफर किया जाता है। लेकिन ये जो शेयर्स खरीदने वाला काम है वो म्यूचुअल फंड एएमसी में कोई ना कोई तो करता है, किसी ना किसी के जिम्मे में तो रहता है। तो ज़्यादातर चांसेस यही होता है कि ये जो लीक है, ये जो खबर बाहर की गई है, इसी ने किया है। लेकिन सवाल यहाँ पे ये भी होता है कि जब मीटिंग हॉल में मीटिंग होती है तो ऐसे में अगर कोई चपरासी भी सुन लेता है तो भी इस खबर को बाहर निकाल करके और इसका जो एडवांटेज है वो ले सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि कुल मिलाकर के इनकी जो एएमसी है या ऑफिस है, यहीं कहीं से ये बातें जो लीक होती है, जो टॉप सीक्रेट बातें होती है, उनको सीक्रेट बना के रखना एएमसी की ही काम होती है। अगर किसी भी तरह से लीक हुआ है तो जिम्मेदारी इनकी ही बनती है। अब ये मामला क्या है, जैसे म्यूचुअल फंड में जब हम और हमारे जैसे लोग पैसा लगाते हैं तो ये पैसा बहुत बड़ा होता है, और जब म्यूचुअल फंड किसी स्टॉक्स को खरीदती है तो क्योंकि वो ज़्यादा पैसा लगाती है तो उस स्टॉक्स का भाव बढ़ना लाजमी है। अब इसी का फायदा लोग फ्रंट रनिंग कर करके उठाते हैं। जैसे होता कैसे, जैसे मान लीजिए म्यूचुअल फंड हाउस जो है, ये हो सकता है चपरासी किया हो या फिर इनके जो स्टॉक्स बाइंग की जिम्मेदारी जिनको दी गई है उन्होंने किया हो, अपने जानने पहचानने वाले को ये मैसेज दे दिया कि भाई हम इस दिन इस कंपनी का शेयर्स खरीदेंगे। तो वो बंदा क्या करता है कि पहले से ही उस कंपनी के शेयर्स में पोजीशन बना करके रखता है। जैसे ही म्यूचुअल फंड हाउस उस शेयर्स में परचेज करती है, रेट उसका बढ़ जाता है, वो प्रॉफिट बुक करके निकल जाता है। ऐसे में हो सकता है कि थोड़ा सा उस शेयर्स का प्राइस भी गिरे, क्योंकि वहां पे बहुत ज़्यादा बाइंग सेलिंग होती है। म्यूचुअल फंड में पहले पोजीशन बनाया गया तो वहां पे थोड़ा सा रेट बढ़ गया, अब म्यूचुअल फंड हाउस खरीदेगी तो थोड़ा सा और रेट बढ़ गया। अब जिसने पहले पोजीशन बनाया था उसने अगर उसको सेल आउट किया तो थोड़ा सा रेट गिर भी सकता है। तो ऐसे में म्यूचुअल फंड के ऊपर में भी थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ सकता है और सेबी की तरफ से पूरी तरह से इनलीगल है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तो ये होता है फ्रंट रनिंग, और इसका जो मामला है वो क्वांट म्यूचुअल फंड के ऊपर में चल रहा है। अब एक चीज मैं और आप सभी को बता दूं कि सेबी के जो नियम है वो बहुत ही सख्त हैं, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। लेकिन नियम सख्त होने के बाद भी ऐसा मामला बार बार क्यों आ रहा है? और ऐसा भी नहीं है कि ये जो फ्रंट रनिंग का मामला है ये क्वांट म्यूचुअल फंड के ऊपर में पहली बार आ रहा है। देखिए, हमने एक्सिस के ऊपर भी सुन रखा है, हमने एचडीएफसी के ऊपर भी सुन रखा है, हमने एक और म्यूचुअल फंड निपोन के ऊपर भी सुन रखा है। इस तरह के पहले भी बहुत सारे मामले फ्रंट रनिंग के म्यूचुअल फंड हाउस पे आ चुके हैं, वो म्यूचुअल फंड भी अच्छे से आज चल रहे हैं। अगर ये जो एलिगेशन है ये प्रूफ होता है तो जो भी अपराधी होगी उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई होगी, इतना ही होगा ना। म्यूचुअल फंड एएमसी बंद थोड़ी हो जाएगी। बहुत सारे लोग हेडलाइन में ऐसा लिखते हैं कि इतने लोगों ने इतना पैसा लगा के रखा है, इतने लोगों का पैसा यहाँ पे लगा हुआ है, अब म्यूचुअल फंड हाउस बंद हो गई तो क्या होगा। अरे बंद कैसे होगी भाई? जो इसमें जिन जिन पर एलिगेशन लगी है वो अगर अपराधी साबित हो जाते हैं तो उन पर जो भी दंड होगा सेबी के हिसाब से वो उनको दिया जाएगा। आपकी जो म्यूचुअल फंड है वो एज it is ऐसे ही चलते रहेगी। पहले भी तो हम एग्जाम्पल के रूप से जैसा मैंने अभी कहा कि बहुत सारे एमसी के ऊपर एलिगेशन लग चुका है, एचडीएफसी के ऊपर लग चुका है, निपोन के ऊपर लग चुका है, एक्सिस के ऊपर लग चुका है। इस तरह की म्यूचुअल फंड जिनके ऊपर ये जो फ्रंट रनिंग का मामला है इसका एलिगेशन लग चुका है, वो भी तो आज काम कर रहे हैं। तो आपको इतना डरना घबराना क्यों?
और सबसे ज़्यादा दिक्कत जानते हैं क्या होती है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो क्वांट म्यूचुअल फंड में पैसा नहीं लगाए हैं, वो इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि क्वांट म्यूचुअल फंड में कुछ ना कुछ बुरी खबर निकले और उसको मैं फैलाऊं, क्योंकि लोगों को लगता है कि क्वांट म्यूचुअल फंड कोई गलत काम कर रहा है। तो क्वांट म्यूचुअल फंड कोई गलत काम नहीं कर रहा है भाई, वो अपने म्यूचुअल फंड को एक्टिवली मैनेज करता है, एक्सट्रीमली एक्टिव होकर के मैनेज करता है, वो हर वो काम करता है जिससे हमारा रिटर्न बढ़ सके, इसलिए क्वांट म्यूचुअल फंड का जो रिटर्न है इतना ज़्यादा है। कोई भी इनलीगल काम नहीं कर रहा है। और आज तक जो ये जो एएमसी चल रही है वो सेबी के रूल्स रेगुलेशंस के हिसाब से ही चल रही है। और जिस दिन भी सेबी को लगा कि भाई कुछ गलत हो सकता है उस दिन तो छापा मार दी ना उन्होंने, तो छापा तो मार दी। तो गलत कोई भी करेगा तो वो पकड़ा जाएगा, लेकिन ये कहना कि ये जितना रिटर्न जनरेट कर रहे हैं वो सारे गलत काम करके ही कर रहे हैं, तो ये मेरे ख्याल से पूरी तरह से गलत है। और मुझे लगता है कि जो भी इस न्यूज को देख करके अभी एग्जिट करेंगे, हो सकता है बहुत सारे लोग एग्जिट कर रहे होंगे, इसमें कोई शक नहीं है। जो भी लोग एग्जिट करेंगे हो सकता है कि कुछ समय के लिए इसमें हमें नेगेटिव रिटर्न देखने को मिले, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आगे चल करके ये म्यूचुअल फंड रिकवर कर जाएगा और हम ये जो अपॉर्चुनिटी है उसको मिस, मिस कर पाएंगे। क्योंकि अगर हम इसमें से निकल जाते हैं, 2 साल 4 साल 5 साल तक हम बाहर रहते हैं, तो जो रिटर्न यहाँ पे जनरेट होना था वो हमें नहीं मिलेगा। अब देखिए, जैसा कि मैं अपनी वीडियो में आप सभी को बताता हूँ कि मैं एक एमपी के द्वारा रजिस्टर्ड म्यूचुअल फंड का एडवाइजर हूँ। तो मेरे जितने भी क्लाइंट है उन सभी के पास क्वांट म्यूचुअल फंड है, किसी किसी के पास तो 30, 40, 50% भी एक्सपोजर है अपनी पोर्टफोलियो का। तो मैंने अपने सभी क्लाइंट को, जिन जिन से मेरी बात हुई है, उन सभी से कहा है कि क्वांट म्यूचुअल फंड में जैसे इन्वेस्टिंग आपकी चल रही है उसे एज it is वैसे ही चलने देना है, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अगर आप इस न्यूज पर एक्शन लेंगे तब तो फिर आप म्यूचुअल फंड जो है वो बदलते ही रह जाएंगे। अगर आप एचडीएफसी में है तो फिर निपोन में जाइए, निपोन से फिर एक्सिस में जाइए, और एक्सिस से जब आप क्वांट में आए हैं तो क्वांट में भी सुनने को मिला तो फिर आप किसी और म्यूचुअल फंड में जाइए। तो देखिए, जब काम कंपनी बड़े स्तर पर काम करती है ना, तो कुछ ना कुछ वहां पे कमियां और अच्छाइयां निकल करके सामने आती ही हैं, तो ऐसा चलता ही रहेगा। आप लंबे समय तक इन्वेस्ट करेंगे तो इस तरह के मामले आपकी इन्वेस्टमेंट की जर्नी में बहुत बार देखने को मिलेगी। तो क्या हर बार आप इस म्यूचुअल फंड से उस म्यूचुअल फंड में, उस म्यूचुअल फंड में से इस म्यूचुअल फंड में करेंगे? हाँ, अगर कोई कमी पकड़ी जाती है, जो कमी बहुत बड़ी है और गलत कमी है, जिसको देख करके हमें एग्जिट कर देना चाहिए, तो बिल्कुल एग्जिट करना चाहिए। लेकिन अगर कमी ऐसी नहीं है जिसको देख करके हमें एग्जिट करना चाहिए, तो हमें बिल्कुल भी यहाँ पे घबराना नहीं चाहिए, पेशेंस रखना चाहिए। तो जो बातें मैंने अपने क्लाइंट से कही है कि आपको हड़बड़ी में कोई भी गलत डिसीजन नहीं लेना चाहिए, वही मैं आप सभी को कहूँगा कि आपको भी हड़बड़ी में कोई भी गलत डिसीजन नहीं लेना चाहिए। लेकिन अगेन बोलूँगा कि पैसा आपका है, इन्वेस्टमेंट आपका है, तो डिसीजन भी आप ही का होगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि क्वांट में ये बहुत बड़ी कमी सामने निकल करके आई है तो बिल्कुल आप रिडीम कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको क्वांट पर यकीन है तो आप क्वांट में बने भी रह सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर में मैंने Groww ऐप का जो स्कैम है या Groww ऐप का जो प्लेटफॉर्म है उसके बारे में चर्चा किया, क्वांट म्यूचुअल फंड के प्रति जो फ्रंट रनिंग का मामला चल रहा है उसके बारे में चर्चा किया।
इन दोनों ही मामलों के बारे में आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं, या फिर मुझे क्या करना चाहिए, या फिर किस टॉपिक पर वीडियो बनाना चाहिए, किस टॉपिक पर डिस्कशन होना चाहिए, आप कमेंट सेक्शन में लिख करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपकी वैलिड कमेंट्स हुई कि भाई इस चीज़ पर आपको वीडियो बनाना चाहिए, ये आवाज़ आपको उठाना चाहिए, तो मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। तो आपकी जो भी राय है वो कमेंट सेक्शन में लिख करके बता सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अगर आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड और फैमिली के बीच जरूर से शेयर कीजिएगा ताकि वो भी हड़बड़ा करके कोई भी गलत डिसीजन ना लें, उनको भी सच से वास्ता हो सके, वो भी ये जान पाए कि हमें आखिरकार क्या करना चाहिए। इस वीडियो के आखिर में बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहता हूं कि अपना और अपने फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगा इसी तरह की किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।